Hello everyone, welcome to the channel M S study for CBSE pattern. In this video I am going to start chapter 3 playing with numbers, exercise 3.5 and question number 6. So question number 6 start करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए। ओके, सो क्वेश्चन नंबर 6 है, given below are two different factor trees for 90, write the missing numbers. ठीक है, आपको 90 के लिए यहाँ पे दो डिफरेंट फैक्टर ट्रीज दे रखे हैं, इन्हें आपको क्या करना है, कंप्लीट करना है। So, देखिए यहाँ पे 90 के लिए आपको पहले से ब्रेक किया है 9 इंटू टेन में, अगेन 9 को फर्दर डिवाइड किया गया है 3 into 3 because 3 three ज़ा 9, और इस 10 को डिवाइड किया गया है 5 इंटू 2 में because 5 to ज़ा 10। ओके, सेकेंड पार्ट में देखिए 90 को ब्रेक किया गया है 30 इंटू थ्री में, अब 30 को ब्रेक किया गया है 10 into 3 because 10 three ज़ा 30। ओके, अब इस 10 को फर्दर डिवाइड किया गया है किसमें, 2 इंटू 5 में। Okay, now, now see the question number 7, find the prime factors of 1729, arrange the factors in ascending order and find the relation between two consecutive prime factors. So let's start. हम यहाँ पे 1, 7, 2 और 9 के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करते हैं। ओके, सो यहाँ पे देखिए आपका ये 2 के टेबल से तो जाएगा नहीं बिकॉज यहाँ पे आपका ऑड डिजिट है। 3 से ट्राई करते हैं तो देख, इसको हम सम करके देख लेते हैं डिजिट का। अगर 3 से डिविजिबल होगा तो इसका सम 3 से डिविजिबल होगा। 1 और 7 8, 8 और 2 10, 10 और 9 19, 19 आपका 3 के टेबल में नहीं आता है। 4 के टेबल में भी नहीं जाएगा ये, 5 में भी नहीं जाएगा और 6 के टेबल में भी नहीं जाएगा बिकॉज ये 2 और 3 दोनों से नहीं जा रहा है। तो अब इसको हम 7 से ट्राई करते हैं। 7 टू ज़ा हो जाएगा आपका 14, 3 बच गया यहाँ पे, 3 और 2 32 हो गया, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट हो जाएगा, 4 बच गया और 9, सेवन सेवन ज़ा फोर्टीन, यानी कि आपका 7 से कंप्लीट डिवाइड हो रहा है। सेवन टू ज़ा फोर्टीन, आपका यहाँ पे 3 बच गया और ये वाला 2, अब यहाँ, यहाँ हो जाएगा आपका सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट। ठीक है, माइनस करेंगे तो 4 और इस 4 के साथ इस 9 को लिया तो ये बन गया आपका 49। अब ये जाएगा सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। अब देखिए क्या ये अगेन 7 से जा रहा है, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और 3 बच गया यहाँ पे सेवन, थर्टी सेवन सेवन के टेबल में नहीं आता है तो 7 के बाद 8 से भी नहीं जाएगा, ये 9 से भी नहीं जाएगा बिकॉज ये जब 3 से नहीं गया है तो 9 से भी नहीं जाएगा। ठीक है, 3 के अब 9 के बाद 10 से भी नहीं जाएगा, 11 से, 11 टू से 22 नहीं जाएगा, 12 से भी नहीं जाएगा, क्या ये 13 से जाएगा, तो 13 वन ज़ा थर्टीन अगर हम करते हैं तो यहाँ पे आपके पास बच जाता है वन और वन, इलेवन और वन, और ये आपका आता है थर्टीन के टेबल में नाइन टाइम्स, यानी कि ये थर्टीन से आपका कंप्लीट डिवाइड हो जा रहा है। थर्टीन वन ज़ा थर्टीन एंड थर्टीन नाइन ज़ा वन हंड्रेड सेवनटीन, और अब ये आपका नाइनटीन के टेबल से कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो आपके यहाँ पे जो प्राइम फैक्टर्स आए हैं वो हैं आपके seven into thirteen into nineteen. ठीक है, यहाँ पे आप राइट कर सकते हैं पूरा prime factors of one seven two nine. अब हमसे ये भी पूछा गया है कि ये जो आपके प्राइम फैक्टर्स निकल कर आए हैं इन्हें हम असेंडिंग ऑर्डर में रखते हैं, तो इनका असेंडिंग ऑर्डर हमने ऑलरेडी रख दिया है, बट फिर भी हम इसको रख देते हैं। असेंडिंग ऑर्डर है आपका सेवन, थर्टीन और nineteen. Now find the relationship between two consecutive prime factors. तो टू कंसेक्यूटिव प्राइम फैक्टर्स यानी कि सेवन, थर्टीन और नाइनटीन। तो अगर हम थर्टीन माइनस सेवन करते हैं तो हमारे पास आता है सिक्स, और अगर हम नाइनटीन माइनस थर्टीन करते हैं तो भी हमारे पास क्या आता है सिक्स। तो इनके बीच में रिलेशन क्या है? Relation is that there is a gap of six in among them. ठीक है, या इन हटा के आप डायरेक्ट लिख सकते हैं relation is that there is a gap of six among them. तो ये हो गया आपका सॉल्यूशन। अब बढ़ते हैं आप क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट आपसे कह रहा है check whether the prime factorization of the given numbers are correct. यानी कि यहाँ पे आपको फोर ऑप्शन दे रखे हैं और सभी के आपको यहाँ पे नंबर्स के प्राइम फैक्टर्स दे रखे हैं। तो पूछ रहे हैं इनमें से किस नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पे देखिए नाइन्टी सिक्स के लिए आपको प्राइम फैक्टर्स दे रखे हैं two into two into twenty four. तो जो ये ट्वेंटी फोर है इसे हम फर्दर टू इंटू ट्वेल्व और ट्वेल्व को टू इंटू सिक्स और सिक्स को टू इंटू थ्री में ब्रेक कर सकते हैं। तो ये आपके लिए क्या है, करेक्ट प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं है। ओके, तो इस पे हम क्रॉस लगा देते हैं। अब आ जाइए वन फिफ्टी पे। यहाँ पे है two into two into four into five into five. Is it correct? क्या ये करेक्ट है? नो, बिकॉज इसमें हम फोर को फर्दर टू इंटू टू में ब्रेक कर सकते हैं। तो ये भी आपका रॉन्ग प्राइम फैक्टराइजेशन है। नेक्स्ट है आपका टू फोर्टी। टू फोर्टी के प्राइम फैक्टराइजेशन आपको गिवन है two into two into two into five into six. तो यहाँ पे भी देखिए बाकी सारे तो प्राइम फैक्टर्स हैं, बट सिक्स को हम फर्दर टू इंटू थ्री में ब्रेक कर सकते हैं। तो ये भी आपका करेक्ट प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं है। अब 448 को देखते हैं, two into two into two into two into two into two into seven. यहाँ पे देखिए सारे के सारे नंबर ही आपके क्या हैं, प्राइम है, तो ये आपका करेक्ट प्राइम फैक्टराइजेशन है। ओके, तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कीजिए, जिससे आपको मेरी आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। तो जब तक मैं आपके लिए न्यू एक्सरसाइज के, न्यू क्वेश्चंस की न्यू वीडियो लेकर आती हूँ, तब तक के लिए tata bye bye, have a nice day and take care.